हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग करेंगे coordination compound का नेमिंग, ठीक है। तो coordination compound का नाम करने के लिए अपन सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी के रूल वगैरह फॉलो करेंगे, ठीक है। ओके, तो यहीं से शुरू करते हैं अपन लोग कुछ डेफिनेशन से। पहला है कोऑर्डिनेशन एंटिटी, पूरे को ही बोलते हैं कोऑर्डिनेशन एंटिटी, और ये आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। सेंट्रल एटम किसे बोलते हैं? ये पूरा कंपाउंड है तो इसके मेन जो मेटल है उसको बोलते हैं सेंट्रल एटम, ठीक है। और सेंट्रल एटम हमेशा लगभग कौन सा होगा? डी ब्लॉक का होगा मोस्टली, ठीक है। अगर कहीं और से आता है तो उसका साइज होना चाहिए कम और उस पर चार्ज होना, साइज होना चाहिए कम और चार्ज होना चाहिए ज़्यादा। ये कंडीशन होती है coordination compound फॉर्म करने के लिए मेटल्स की। एक बार क्वेश्चन भी आया था, आप देखोगे तो बोलता है बेरिलियम और मैग्नीशियम में से किसकी coordination compound बनाने की टेंडेंसी ज़्यादा है। तो सब लोग क्या कर रहे थे, मैग्नीशियम पे क्लिक करके आ रहे थे, क्योंकि मैग्नीशियम का coordination compound होता है वो आपका क्लोरोफिल, क्लोरोफिल में मैग्नीशियम होता है ना, तो वो इसीलिए। बट आंसर ये नहीं था, रीज़न था वही कि इस बेरिलियम का क्या है, साइज छोटा है और चार्ज तो बराबर है दोनों पे, तो चार्ज अपॉन साइज होता है। तो ये एक कंडीशन होती है, शर्त होती है कि कोई मेटल अगर coordination compound बना रही है तो। हाँ, मैग्नीशियम भी coordination compound बनाता है, एक उसका भी नोन है। लिगेंड कौन कौन होते हैं आपको पता है, जो ये इनके अलावा सेंट्रल मेटल के अलावा जो भी हैं वो सब लिगेंड है। कुछ नाम जो दे रखे हैं वो आपको मैं बताता हूँ क्या क्या दे रखे हैं। इसको एन, इस ये इथाइलिन डाइएमीन है, इसको ई एन से लिखते हैं, ठीक है। और उसके अलावा प्रोटीन भी हो सकते हैं। ये स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि प्रोटीन भी लिगेंड का काम कर सकते हैं क्या? यस, कर सकते हैं। ये क्लोरो हो गया, ये एक्वा हो गया, एन एस थ्री अमीन हो गया, ये देखिए ये ethane one comma two diamines हो गया, अभी जो मैंने बोला था, ये ऑक्सलेट हो गया, ठीक है। अगला आता है ई डी टी ए, इसके ऊपर चार्ज कितना है, माइनस फोर है। इसी साल 2021 में यही एन सी ई आर टी से क्वेश्चन आया था, इसकी स्ट्रक्चर बेस्ड आया था। इसका नाम क्या है, इथाइल, नाम से स्ट्रक्चर बनाओ क्योंकि नाम तो याद होता है, E D T A, ethylene diamine tetraacetate, और चार्ज ऊपर नेगेटिव चार दे रखा है। तो पहले इथाइलिन मतलब दो कार्बन को सिंपल सिंपल इथाइलिन बनाया, यही तो होता है ethylene, C S two single bond C S two ethylene. Diamine दो बार एमीन लगाया, फिर उसके ऊपर में इसको बोलते हैं एसीटेट, टेट्रा एसीटेट, कितने एसीटेट, चार बार। अब इसमें डोनर कौन हो गए, चार तो ये नेगेटिव डोनर हो गए और दो नाइट्रोजन डोनर हो गए, तो डोनर छः हैं, तो इसकी डेंटिसिटी छः होती है। साफ लिख रखा है इसने, two nitrogen and four oxygen. ये यही लाइन 2021 में एग्जाम में आई थी। ओके, पॉलीडेंटेड लिगेंड होता है ये, और जो होता है वो चिलेट रिंग बनाता है। एमीडेंटेड कौन कौन होते हैं? NO2 होता है, पहले भी अपन लोग उसमें आइसोमेरिज्म में डिस्कस कर चुके हैं। SCN होता है। ये देखो कैसे होता है एमीडेंटेड, इसमें नाइट्रोजन भी मेटल को लिगेंड डोनर कर रहे, डोनेट कर रहा है, और ऑक्सीजन भी डोनेट कर रहा है, लोन पेयर, सल्फर भी कर रहा है और नाइट्रोजन भी कर रहा है। जब सल्फर करता है तो इसका नाम होता है थायोसाइनेटो एस, और नाइट्रोजन करता है तो थायोसाइनेटो एन। ठीक है, कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है? इनके लिगेंड का नंबर होता है, और पॉलीडेंटेड है उस केस में अपने को लिगेंड के नाम क्या बोलते हैं उसको दो से मल्टीप्लाई करना पड़ता है। जैसे इसका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो जाएगा? सिक्स हो जाएगा इसका कोऑर्डिनेशन। क्यों? क्योंकि ये डाइडेंटेड है। इसका कितना होगा? चार होगा। इसका कितना होगा? छः होगा। इसका छः है ही। कोऑर्डिनेशन स्फीयर, इस पूरे को बोलते हैं कोऑर्डिनेशन स्फीयर। और उसके बाद में ज्योमेट्री के बारे में अपन डिस्कस कर चुके हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल के देख चुके हैं। होमोलेप्टिक और हेट्रोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स। होमो मतलब एक जैसे जिसमें लिगेंड हो वो होमो है, और अलग अलग टाइप के लिगेंड हो तो वो हेट्रो है। इजी। फिर आते हैं नेम पे, तो एनसीईआरटी इतनी अपनी कवर हो चुकी है और इससे बाहर जितना मैंने बताया उससे बाहर कुछ भी नहीं जाएगा। फिर iupac के रूल पढ़ते हैं। सबसे पहले नेमिंग ऑफ coordination compounds, ये सबसे पहले अपन लोग क्या, क्या करेंगे, कैटायन का नाम करेंगे। मतलब जैसे NaCl का होता है ना, तो Na plus और Cl minus है, तो पहले सोडियम लिखते हैं फिर क्लोराइड लिखते हैं। वैसे ही यहाँ, यहाँ चलेगा, पहले कैटायन का नाम लिखेंगे फिर एनायन का नाम लिखेंगे। कैटायन कुछ कोई भी हो सकता है, और कैटायन एनायन है ही नहीं तो फिर अपन लोग न्यूट्रल वाले का ही नाम लिख देंगे। जैसे न्यूट्रल वाला जैसे बी आर टू है तो इसको बोल देंगे डाइब्रोमो, है ना। तो पहला काम यही होगा, पहले कैटायन का नाम लिखा जाएगा फिर एनायन का नाम लिखा जाएगा। The ligand name and alpha, अब फिर उनको लिगेंड्स का नाम लिखेंगे अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग। ये मोस्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आधे क्वेश्चन इसी से सॉल्व हो जाते हैं। जो एग्जाम में आए हुए हैं ना, वो तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग, ऑप्शन चेक करोगे आप तो तुरंत आपको पता लग जाएगा। ठीक है, ऑप्शन से मतलब अभी जब नाम करेंगे ना तो थोड़ा आपको हार्ड टाइप का भी लगेगा, लेकिन एग्जाम के क्वेश्चन देखोगे ना आप, मतलब एक्सरसाइज के क्वेश्चन, तो उसमें ऑप्शन होते हैं, तब इन आपको नाम लिखना नहीं है, वो रूल लगाने हैं कि अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग लिखा है कि नहीं लिखा है। बस इसी टाइप से अगर आप रूल भी लगा लोगे तो आपका काम हो जाएगा। और उसके बाद में अगर कोई लिगेंड, ये हो गया लिगेंड मोनो, मोनोडेंटेड लिगेंड है या फिर डाइडेंटेड लिगेंड है, और मोनो एक बार आया तो दो बार आया तो डाई, तीन बार आया ट्राई, ईटीसी यूज़ करना पड़ेगा।
जैसे इसका नाम लिख के बताता है ये, इसका नाम लिखा हुआ है तो एनसीईआरटी में जो जो नाम लिखे हैं उनको तो अपने को अच्छे से करना ही करना है। इसका नाम पहले इसने जो रूल बताया वो रूल अपन फॉलो करेंगे। सबसे पहले अपन लिखेंगे कैटायन एनायन, तो कैटायन एनायन तो कोई है नहीं, कॉम्प्लेक्स एक है ना, इसके कोई आगे है ना कोई पीछे है, तो कैटायन एनायन कुछ भी है नहीं, ये न्यूट्रल है। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, लिगेंड के नाम। दो लिगेंड है इसमें, एक तो क्लोरो है, क्या है, क्लोरो, सी से स्टार्ट हो रहा है, और एक है ट्राईफिनाइल फॉस्फिन, इसका नाम होता है ट्राईफिनाइल फॉस्फिन, तो इसका नाम टी है। अब सी और टी में से कौन पहले आएगा, सी पहले आएगा, तो इसमें अपन लिखेंगे। अब जो डाई ट्राई होते हैं ना उसको नाम नहीं कंसिडर करते हैं उनका अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग, इसको क्लोरो ही बोलेंगे, डाई क्लोरो नहीं बोलेंगे। इसको भी ट्राईफिनाइल फॉस्फिन ही बोलेंगे, डाई फॉस्फिन नहीं बोलेंगे, ठीक है। तो ये जो वर्ड है ना इनका मतलब नहीं है, लेकिन अंदर ये पूरा लिगेंड है, इसका नाम, इसका नाम ही ट्राई है, तो वो टी तो यूज़ करेंगे, बट इसके कोऑर्डिनेशन नंबर को यूज़ नहीं करेंगे, कोऑर्डिनेशन नंबर को अल्फ़ाबेट में यूज़ नहीं करते हैं। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, डाइक्लोरो या डाइक्लोरिडो। क्लोरो लिखोगे तो भी सही है, क्लोरिडो लिखोगे तो भी सही है, इसने क्लोरिडो लिखा है। अब पॉलीडेंटेड लिगेंड जब भी आएंगे, पॉलीडेंटेड या कॉम्प्लेक्स टाइप के लिगेंड जब भी आएंगे, उनके आगे दो बार आया तो बीस, तीन आया तो ट्रिस, और चार बार आएगा तो टेट्राकिस, ठीक है, ओके। तो ये दो बार आया है तो इसको लिए लिखेंगे बिस। फिर इसका नाम है ट्राईफिनाइल फॉस्फिन, और ये कॉम्प्लेक्स लिगेंड जो भी होंगे उनको ब्रैकेट में लिखा जाएगा, ये रूल है। उसके बाद में मेटल का नाम निकल, और इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालोगे तो ट्राईफिनाइल फॉस्फिन तो है न्यूट्रल, तो क्लोरीन ये हो जाएगा X minus two plus zero equals to zero, तो X equals to plus two हो जाएगा, तो इसको लिख देंगे। तो एक क्वेश्चन तो ये हो जाएगा आपका इंपॉर्टेंट। अगला है, बाद में ऑक्सीडेशन स्टेट लिखी जाएगी ब्रैकेट में पीछे, तो लिख दिया अपन ने, ठीक है। और उसके ऊपर अगर चार्ज चार्ज लगा है तो उसको लिखते हैं आयन, जैसे इसका नाम लिखेंगे ना तो टेट्रा सल्फर से जुड़ा है तो इसको बोलेंगे था, था, अभी देखा था ना अपन ने थायोसाइनेटो, साइनेटो एस, क्यों सल्फर से जुड़ा है। कोबाल्ट, और ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आ जाएगी, देखो कोबाल्ट है X minus four equals to minus two, तो एक्स बराबर प्लस टू, कोबाल्ट और आयन लिखेंगे। आयन क्यों, क्योंकि इस ऊपर में नेगेटिव चार्ज है, वो ये आयन बना हुआ है। तो दो क्वेश्चन तो ये हो गए। 2004 से ये सब रू-, रूल वगैरह आए हैं।
और 2004 से बोल रहे हैं क्लोरो को अपन क्या बोल रहे हैं, क्लोरिडो बोलना पड़ेगा। तो अगर ऑप्शन में क्लोरो और क्लोरिडो दोनों हो ना, तो क्लोरिडो को दो हज़ार चार draft recommendation that anionic ligands will end with ido, हाँ तो क्लोरिडो को ज़्यादा सही माना जाएगा। देखो यहाँ लिखा हुआ भी है। ओके, अगला है, ये खत्म हो ही चुका है। अब बस अब अब क्वेश्चन प्रैक्टिस है, जितने रूल बताएँ उतने रूल फॉलो करना है और नाम लिखते जाना है। इसका नाम लिखेंगे तो क्या क्या आएंगे इसमें, देखो ये है इस लिगेंड का नाम है अमीन, तो ए से स्टार्ट होता है, इसका नाम होता है एक्वा से, तो ये ए एम है, ये ए क्यू है। तो पहले कौन आएगा अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग, ए, ए तो कॉमन हो गया, तो एम से, ये एम से स्टार्ट है, ये क्यू से स्टार्ट है, है ना, जो कॉमन है ना उसको हटा दो आगे वाला, तो ये एम से स्टार्ट है, ये क्यू से। तो पहले इसमें कैटायन और एनायन दोनों हैं, तो पहले किसका नाम लिखेंगे, ये कैटायनिक पार्ट है तो कैटायन का नाम लिखेंगे। तो क्या है, ट्राई एमीन, ट्राई एक्वा, और मेटल कौन सी है, क्रोमियम, क्रोमियम, और इसका ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आ जाएगा, ये एक्स प्लस जीरो, ये जीरो, अमोनिया और ये एक्वा न्यूट्रल होते हैं, minus three equals to zero, तो एक्स इक्वल्स टू थ्री आ जाएगा। अब लिगे ये ना लिगेंड के बाहर है क्लोरीन, तो इसका नाम क्लोरिडो नहीं होगा, बाहर है तो नॉर्मल इनऑर्गेनिक नाम लिखा जाएगा, जाएगा इसका क्लोराइड। क्या लिखेंगे, क्लोराइड। अब ये तीन थे तो ट्राई क्लोराइड नहीं लिखना है, तीन हो दो हो कितने भी हो, बस क्लोराइड ही लिखना है जो बाहर है उनके लिए। ओके, ये हो गया। ओके, ये थ्योरी बिल्कुल भी नहीं पढ़नी है आपको, एक्सप्लेनेशन मैंने आपको समझा दिया, थ्योरी किसी की भी नहीं पढ़नी, ठीक है। चलो इसका नाम लिख दें। इसमें कौन है, ये है एक डाइडेंटेड लिगेंड। डाइडेंटेड कैसे, इसमें दो नाइट्रोजन डोनर है, ये इसका नाम है ई एन। तो इस, कितनी बार आया है, पॉलीडेंटेड जब भी आता है तो उसके लिए डाई ट्राई नहीं, बेस ट्रिस यूज करते हैं, तो ट्रिस और ब्रैकेट में लिखा जाएगा ई एन मतलब इथाइलिन डाइअमीन। और अब इसकी ऑक्सीडेशन और कोबाल्ट, अब इसकी oxidation state X plus zero, ये न्यूट्रल होता है, ठीक है। और वो कितनी बार है, दो बार है, तो इसको दो से मल्टीप्लाई कर दिया। माइनस सल्फर के ऊपर माइनस दो चार्ज होता है, माइनस दो, और वो भी कितने सल्फर है, तीन, ठीक है, इक्वल्स टू जीरो। तो two x minus six equals to zero, तो एक्स इक्वल्स टू प्लस तीन।
और वैसे आपको बता दूँ, ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने की जरूरत ही नहीं कभी। जब भी कोऑर्डिनेशन नंबर कोबाल्ट का कोबाल्ट हो गया, कोबाल्ट का कोबाल्ट प्लस कोबाल्ट की कोऑर्डिनेशन नंबर अगर सिक्स है तो हमेशा वो प्लस तीन में रहेगा। बहुत बार काम आता है ये। कोबाल्ट अगर कोऑर्डिनेशन कोऑर्डिनेशन नंबर चार है तो वो हमेशा प्लस दो में रहेगा। उल्टा सीधा कैसे भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपको ऑक्सीडेशन स्टेट पता है तो आप उसका कोऑर्डिनेशन नंबर बोल सकते हो, ठीक है। तो इसका नाम हो गया tris ethylene diamine cobalt three. और अब सल्फेट भले कितने ही हो, अब इसका नाम क्या लिखोगे? सल्फेट। और इनका नंबर भी फर्क नहीं पड़ेगा, ये टू है, ये थ्री है, ये कोई फर्क नहीं पड़ता है, इनके नंबर से कोई फर्क नहीं पड़ता है। सल्फेट हो गया नाम, ओके। अगला, ये दो कॉम्प्लेक्स एक साथ में आ गए, तो ये हो गया कटायन और ये हो गया एनायन। पहले किसका नाम लिखेंगे? कटायन का। डाई एमीन, इसका नाम है सिल्वर। ये क्या है? डाईसाइनो सिल्वर। और इसके पीछे oxidation state, total oxidation state आप निकालेंगे इसकी, तो एजी की एक्स प्लस अमोनिया की जीरो प्लस फिर से एजी की एक्स माइनस दो इक्वल टू जीरो, तो एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा? प्लस वन। तो इसकी भी प्लस वन, इसकी भी प्लस वन, इसकी प्लस वन है तो इसकी माइनस वन आएगी, सीधी सी बात है। अब इसके क्या है? डाईसाइनो। अब इसको सिल्वर नहीं लिखेंगे दूसरे को, क्यों? क्योंकि एनायन है और एनायन के लिए एट वर्ड यूज़ करते हैं। क्या यूज़ करते हैं? एट। तो डाईसाइनो अर्जेंटेट, और ये आ गया इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट हो गए। चलो अब इनके क्या करने हैं, अपने को कॉम्प्लेक्स बनाने हैं या फिर इनका नाम लिखना है, कुछ भी पूछ सकता है अपने से, ठीक है। तो पहला वाला क्या है? टेट्रा एमीन है। टेट्रा एमीन मतलब एमीन कितने हैं? चार हैं। फिर बोलता है एक्वा, एक्वा मतलब पानी है। फिर क्लोरिडो, क्लोरीन है। कोबाल्ट, आगे कोबाल्ट है। क्लोराइड, ये सी एल, ठीक है। अब आप बोलोगे क्लोरीन कितने हैं, कैसे पता लगाएँगे? तो देखो कोबाल्ट की अभी मैंने बताई थी, यहाँ पे कोऑर्डिनेशन नंबर कितनी बन रही है? चार पाँच छः। कोऑर्डिनेशन नंबर कितनी बन रही है? छः। कोऑर्डिनेशन नंबर छः में कोबाल्ट कितने होता है? प्लस तीन में। अभी बताया था ना, उल्टा भी यूज़ कर सकते हैं, ओके। तो प्लस तीन में होता है, तो यहाँ एक क्लोरीन है, ये तो दोनों न्यूट्रल है। एक क्लोरीन की वजह से प्लस वन आएगा, दूसरे की वजह से प्लस दो आएगा, तो यहाँ कितने क्लोरीन रखोगे? दो क्लोरीन रखोगे ना, तब इसका ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस तीन आएगा।
ओके, आ गया समझ में? चलिए दूसरा करते हैं। अगला है पोटेशियम। अब पोटेशियम इसके आगे आएगा, कैटायनिक पार्ट है। टेट्रा हाइड्रोक्सी, टेट्रा हाइड्रोक्सी मतलब ओ एच, चार बार है। जिंकेट मतलब जिंक है, और जिंक प्लस दो ऑक्सीडेशन स्टेट में, जिंक किसमें? प्लस दो में, तो इसको मान लो एक्स, ठीक है। तो पोटेशियम कितने होंगे वो नंबर पता लग जाएगा, एक्स इंटू इसका प्लस वन प्लस जिंक का, जिंक की जगह कितना रखना है, अब तो दे रखा है ना दो, प्लस चार into minus one equals to zero, ठीक है। तो यहाँ से आपको पता लग जाएगा कि कितने पोटेशियम आएगा। तो पोटेशियम आएंगे एक्स बराबर दो, यानी कितने पोटेशियम लगेंगे, दो, <coughs> सॉरी, ठीक है। ऐसे आपको पता लगाना पड़ेगा। तीसरा नाम लिखते हैं, पेन यूज चेंज कर लेते हैं एक बार ताकि मिक्स ना हो जाए। पोटेशियम ट्राई ऑक्सलेट, पोटेशियम है पोटेशियम और ऑक्सलेट मतलब सी टू ओ फोर, वो कितनी बार है, तीन बार है। ओके, एल्यूमिनेट मतलब एल्यूमिनियम, और एल्यूमिनियम भी कितने में, प्लस तीन में। तो अब के कितने होंगे वो पता लगाने के लिए यहाँ लिखेंगे एक्स है मान लेते हैं, तो एक्स इंटू प्लस वन यानी कि एक्स प्लस एल्यूमिनियम की जगह तीन लिखेंगे क्योंकि क्वेश्चन में दे रखा है, प्लस ऑक्सलेट के ऊपर में माइनस दो चार्ज होता तो माइनस दो और कितने हैं तीन इक्वल्स टू जीरो, तो कि एक्स बराबर कितना आ जाएगा तीन, तो पोटेशियम कितने होंगे बाहर, तीन होंगे। समझ में आया आपको? ओके, अगला, अगला है डाइक्लोरोबिस। डाइक्लोरोबिस मतलब सी एल टू कितने हैं, दो हैं, और बिस का मतलब क्या है, ये ई एन है, ई एन कितनी बार आएगा, दो बार। हो गया। कोबाल्ट, ये कोबाल्ट, आगे पीछे कोई है नहीं, तो अब इसके ऊपर में कोई चार्ज वार्ज भी आ सकता है, ठीक है। कैसे पता लगेगा कि कोबाल्ट प्लस तीन में होगा तो इस कॉम्प्लेक्स के ऊपर चार्ज क्या आएगा, क्योंकि आगे पीछे कोई कंपाउंड तो दिया नहीं है, आगे पीछे कुछ नहीं दिया तो चार्ज आ सकता है, आ सकता है वो जीरो भी हो सकता है, प्लस भी हो सकता है, माइनस भी हो सकता है। तो कोबाल्ट किस में रखना है, प्लस तीन में, ठीक है, माइनस दो क्लोरीन का, और मान लेते हैं इसके ऊपर एक्स चार्ज है, ई एन तो न्यूट्रल है, प्लस एक्स बराबर जीरो, इसको सॉल्व करोगे तो एक्स बराबर आपके पास में वन आ जाएगा। ओके, आएगा तो वो वन उसके ऊपर लगा लेना। अगला है टेट्रा कार्बोनिल। टेट्रा कार्बोनिल मतलब कार्बोनिल मतलब सी ओ, कितनी बार है, चार बार है। अगला है निकल, जीरो, जीरो है तो कोई दिक्कत ही नहीं, बस हो गया। पहला क्वेश्चन आया समझ में आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि एनसीईआरटी का है। इनका नाम लिखना है, इसका नाम क्या लिखोगे पहले, एक ये है एमीन से, ये है क्लोरो और ये है नाइट्रो, ए सी एन। पहले इसका लिखोगे डाई एमीन, क्लोरिडो, नाइट्रिडो, प्लेटिनम। फिर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकालोगे? एमीन तो न्यूट्रल होता है, माइनस वन और ये माइनस वन, ये X minus one minus one equals to zero, तो X equals to plus two. और ये नाइट्रोजन से जुड़ा है तो क्लोरी, इसको एन लिखोगे, क्लोरिडो डाई सॉरी नाइट्रिडो एन, क्योंकि नाइट्रिडो ओ भी हो सकता है। अगला है, इसका नाम लिखोगे आप पोटेशियम, पहले कैटायन का नाम लिखोगे ना पोटेशियम, इसका नाम लिखोगे ट्राईऑक्सलेटो क्रोमेट, क्यों? क्योंकि ये एनायन है, एनायन के आगे एट लगाते हैं तो क्रोमेट। और फिर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकालोगे? प्लस तीन plus X minus six equals to zero, तो ये प्लस दो में आ जाएगा, सॉरी प्लस तीन में आ जाएगा। इसका नाम लिखोगे तो क्या लिखोगे पहले? डाइक्लोरिडो बीस इथाइलिन डाइअमीन कोबाल्ट, और कोबाल्ट की ऑक्सीडेशन स्टेट, फिर लिख दोगे क्लोराइड। इसका नाम लिखोगे तो क्या लिखोगे? पेंटाएमीन, ठीक है, ये है कार्बोनेट, पेंटाएमीन कार्बोनेट कोबाल्ट, फिर उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट और लिख दोगे क्लोराइड। ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकालोगे? एक्स प्लस ये तो न्यूट्रल है, कार्बोनेट के ऊपर में माइनस टू चार्ज होता है, आपने देखा होगा ना कार्बोनेट हर जगह minus two, C O three minus two होता है, माइनस वन क्लोरीन का इक्वल टू जीरो, तो कोबाल्ट इक्वल टू प्लस तीन में आ जाएगा। और एक मैंने वो बात भी लिखी थी कि अगर इसका कोऑर्डिनेशन नंबर पाँच और एक ये छः हैं तो उसके ऊपर प्लस तीन ही चार्ज आएगा। ये है आगे मरकरी, ठीक है, मरकरी थायोसाइन टेट्रा थायोसाइनेटो, और किससे जुड़ा है? सल्फर से, तो टेट्रा थायोसाइनेटो एस कोबाल्टेट, क्यों? क्योंकि ये कैटायन है और ये एनायन है, फिर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट। ओके, चलो फिर आता है इनके कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन का, फिर से यही, मतलब इतना ही क्वेश्चन है बस एनसीईआरटी में। टेट्रा थायो टेट्रा एमीन, टेट्रा एमीन मतलब कि एमीन कितने लगाने हैं? चार लगाने हैं। डाई एक्वा, पानी दो लगाने हैं। कोबाल्ट, ये कोबाल्ट लगाना है, बता तो लग रहा है ना कोबाल्ट आगे लगाना है। और फिर इसके ब्रैकेट में नंबर के बाद लिखा है मतलब कि क्लोराइड है, क्लोराइड है मतलब बाहर क्लोराइड है। अब देखो अब क्लोराइड कितने लगेंगे, ये कैसे पता लगोगे? मान लेते हैं क्लोराइड लगेंगे एक्स, तो कोबाल्ट की ऑक्सीडेशन स्टेट लिखो कितनी, एक्स प्लस ये जीरो प्लस ये zero plus sorry minus X, minus क्यों इसकी एक्स इंटू सॉरी इसको ऐसे प्लस में भी दिखा देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं, प्लस एक्स इंटू इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट होती है minus one equals to zero. तो कोबाल्ट की जगह कितना लिखोगे? कोबाल्ट की जगह एक्स नहीं लिखना, तीन लिखना, क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो एक्स बराबर आ जाएगा प्लस तीन। तो क्लोरीन कितने होंगे यहाँ पे? तीन होंगे। ओके, हो गया पहला क्वेश्चन। दूसरे पे आते हैं, बोलता है पोटेशियम, पोटेशियम पहले आगे आएगा, आ गया पोटेशियम, ऊपर लिख दिया थोड़ा, दूसरा है ना पोटेशियम टेट्रासाइनाइडो, सी एन कितनी बार लगाना है? चार बार लगाना है। निकलेट एन आई, चलो अब इसका ऑक्सीडेशन मतलब कितने आएंगे पोटेशियम, एक्स मान लेते हैं, तो एक्स इंटू वन एक्स हो गया, प्लस निकल की जगह कितने लिखोगे, दो, और माइनस साइनाइड के ऊपर माइनस वन चार्ज होता है तो minus four equal to zero, तो एक्स बराबर आ जाएगा दो, तो पोटेशियम कितने लगेंगे, दो पोटेशियम लगेंगे आगे। आ गया समझ में? चलो तीसरा क्वेश्चन करते हैं। तीसरा क्वेश्चन आपसे क्या बोलता है, बोलता है ट्रिस, मतलब ई एन है जो तीन बार आएगा ट्रिस, फिर सीधा क्रोमियम है और क्लोराइड है। अब क्लोराइड कितने हैं वो पता लगाना है, तो इसकी जगह क्रोमियम की जगह प्लस तीन रखो, ई एन तो न्यूट्रल होता है, और क्लोरीन को मान लो कि वो एक्स है, तो minus x equal to zero, तो एक्स इक्वल टू प्लस तीन आ जाएगा, तो क्लोरीन हो जाएंगे तीन आपके पास में। आसान है ये सब, ओके। अगला है एमीन, एमीन मतलब एन एच थ्री, एक ही एमीन है। ब्रोमिडो एक ही ब्रोमीन है, क्लोरिडो एक ही क्लोरीन है, नाइट्रिडो और वो भी एन मतलब एन ओ टू है एक ही। उसके बाद प्लेटिनेट, अब प्लेटिनेट लिखा है तो प्लेटिनम है और उसके ऊपर कुछ ना कुछ चार्ज है, ठीक है, तो उसको एक्स मान लेते, चार्ज अभी निकाल लेंगे। तो इसका तुम लिखेंगे अपन लोग प्लेटिनेट है तो दो, और उसके बाद में जो भी चार्ज आएगा ना वो नेगेटिव आएगा, क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स नेगेटिव है, यहाँ से पता लग रहा है, ठीक है। और प्लस ये तो न्यूट्रल है, ब्रोमीन के ऊपर माइनस वन, क्लोरीन के ऊपर माइनस वन, नाइट्रोजन के ऊपर minus one equals to x, तो एक्स कितना आ रहा है, दो में से तीन जाएगा तो माइनस वन, तो चार्ज इसके ऊपर कितना आएगा, माइनस वन, ओके। अगला कॉम्प्लेक्स क्या है, डाइक्लोरो, डाइक्लोरो बीस ई एन, मतलब ई एन कितने हैं, दो हैं। प्लेटिनम, ये प्लेटिनम, आगे नाइट्रेट मतलब N O two, N O two कितने हैं, एक्स है, मान लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। प्लेटिनम की जगह ऑक्सीडेशन स्टेट कितना लिखोगे, चार लिखोगे। हाँ, प्लेटिनम भी, प्लेटिनम के लिए याद रखना, प्लेटिनम अगर प्लस दो में है तो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर होता है चार, और प्लेटिनम अगर प्लस फोर में होता है तो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर होता है छः, याद रखनी ये बात, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद में, अ, चार, क्लोरीन का माइनस वन तो minus two, E N neutral होता है, प्लस नाइट्रोजन के ऊपर माइनस वन होता है तो माइनस वन इंटू एक्स, तो minus x equals to zero, तो एक्स इक्वल्स टू आ जाएगा आपके पास में दो, तो ये कितने हो जाएंगे नाइट्रेट, दो हो जाएंगे। ऐसे ही निकालना आपको, ओके। चलो ये है आयरन, आयरन मतलब कि एफ ई है, ठीक है। हेक्सासाइनोफेरेट F E C N six, ठीक है, अब ये आयरन आगे वाले कितने होंगे, देखो आ, इनके बारे में दो कॉम्प्लेक्स होते हैं, थोड़ा बहुत आइडिया भी रखते हैं अपन, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। एक होता है फेरी फेरोसाइनाइड और एक होता है फेरी, देखो ये है प्लस तीन में, तो ज़्यादा वाले को बोलते हैं इक और कम वाले को बोलते हैं अस, तो ये ज़्यादा वाला है तो इसका नाम होगा इक, फेरिक, और ये हो जाएगा कम वाला तो फेरस, तो इसको बोलेंगे फेरी, क्या बोलेंगे फेरी, इसको बोलेंगे फेरो, तो इसका कॉमन नाम होता है फेरी फेरोसाइनाइड। अगर तीन पहले आता तो बोलते फेरो फेरी साइनाइड। तो ये बहुत कॉमन और मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसका नाम, इसका कॉम्प्लेक्स ही याद रखना पड़ेगा। फोर होता है ये और ये होता है थ्री, ठीक है, और उल्टा होता तो ये ये भी उलट जाता, तो फेरी फेरोसाइनाइड और फेरो फेरी साइनाइड आपको याद रखना पड़ेगा, ये नाम इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर अगला आता है इनके नाम लिखना। इसका नाम क्या हो जाएगा आप देखोगे, ऑक्सीडेशन स्टेट तो इसका आपको पता ही होगा, पता लग गया होगा प्लस तीन है, तो इसका नाम होगा हेक्साअमीन कोबाल्ट, फिर उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट थ्री और क्लोराइड हो गया। अगला इसका भी कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है तो प्लस तीन में होगा, तो इसका नाम लिखेंगे पेंटाएमीन क्लोरिडो कोबाल्ट थ्री क्लोराइड हो गया। अगला पोटेशियम हेक्सासाइनो फेरेट और ये प्लस तीन plus x minus six equal to zero, तो एक्स इक्वल टू प्लस तीन, तो प्लस तीन आ जाएगा और फेरेट आएगा क्यों, क्योंकि ये एनायनिक पार्ट है। अगला नाम पोटेशियम टेट्राऑक्सलेट फेरेट थ्री, ये आएगा पोटेशियम टेट्राक्लोरिडो प्लेडिनेट, क्योंकि एनायनिक है, प्लेडिनेट और प्लस टू। ये आएगा डायमीन क्लोरिडो मिथाइलअमीन और प्लेटिनम, और प्लेटिनम की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आएगी, ये दो तीन और चार है, चार है तो जब प्लेटिनम की कोऑर्डिनेशन चार होती है तो प्लस दो में होता है, तो दो और फिर आ जाएगा क्लोराइड। हो गए नाम सारे। और आइसोमेरिज्म मैं आपको पूरी करवा ही चुका हूँ, आपने देखा होगा। एक बार एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स, थ्योरी नहीं पढ़नी है, एग्जाम्पल्स एनसीईआरटी के देख लेना। ज्योमेट्री करवा चुका हूँ, C F S C, V B T ये भी करवा चुका हूँ, इस पर बहुत सारे क्वेश्चन करवा चुका हूँ, करवा चुका हूँ ना, ये सारे करवा चुका हूँ, ये सब इनके हाइब्रिडाइजेशन ये सब आप आराम से निकाल सकते हो। इनकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी, कौन पैरा है कौन डाया है, एक बार एनसीईआरटी से देखो तो देख लेना भले करके, लेकिन मैंने करवा दिया सर आपको। ये क्वेश्चन भी नीट में आया हुआ है और ये करवाया हुआ भी है।
ओके, ये C F T V B T सब करवा चुका हूँ। ये यही तो है जीरो पॉइंट, अपन सी एफ एस सी जो फॉर्मूला लिखते थे ना, सी एफ एस सी में क्या लिखते थे, सी एफ एस सी बराबर minus zero point four into T two G के electron plus zero point six into E G के इलेक्ट्रॉन। तो टी जीरो पॉइंट फोर का मतलब होता है two point five, two by five को जीरो पॉइंट फोर भी लिख सकते हैं, और ये इस लेवल से नीचे जा रही तो माइनस लगा रहे हैं, और जीरो पॉइंट सिक्स को लिख सकते हैं थ्री बाई फाइव, और ऊपर जा रही है तो थ्री बाई फाइव से इससे कंफ्यूज मत होना, ये वही चीज़ है जो अपन ने रटी थी, ठीक है। उसके अलावा टी टू जी के तीन ऑर्बिटल होते थे, एक का नाम D X Y, D Y Z, D Z X होता था, ऊपर वाले ई जी वाले D X square Y square और डी जेड स्क्वायर होता था, था। तो वही यही है सब कुछ। ये अपन लोग ये ऑर्डर भी देख चुके थे, टी टू जी ई जी वाई। ये कंडीशन याद रखना कि पेयरिंग एनर्जी ज़्यादा होगी, इस कंडीशन में पेयरिंग नहीं होगी, याद रखना। वीक फील्ड लिगेंड की कंडीशन है ये, डायरेक्ट याद रखो, मैंने बोला भी था, एक एग्जाम, एक क्वेश्चन भी था याद हो तो। और इसका मतलब है स्ट्रॉन्ग फील्ड है, तो यहाँ पेयरिंग होगी, ये डायरेक्ट याद होना चाहिए आपको, ठीक है। यहाँ पेयरिंग होगी, ओके। उसके बाद में ये डायग्राम याद रखना बस, टेट्राहेड्रल के केस में उल्टा हो जाता है, टी टू जी के ऑर्बिटल ऊपर चले जाते हैं, ई जी के ऑर्बिटल नीचे हो जाते हैं। तो टेट्राहेड्रल के केस में सी एफ एस सी कितनी होगी, C F S C minus zero point, plus zero point four, क्यों, टी टू जी ऊपर चले गए, प्लस में हो गया, इंटू टी टू जी के electron minus zero point six into E G के इलेक्ट्रॉन, बस टेट्राहेड्रल में हो गया, नीचे वाला ऊपर हो गया, ऊपर वाला नीचे हो गया, ठीक है। और ये रिलेशन दिया हुआ है एग्जाम, देखो tetrahedral equals to four by nine delta octahedral, और इसी पे 2020 में क्वेश्चन आया था जो मैंने आपको कराया भी था। उसने ऑक्टाहेड्रल की एनर्जी दी हुई थी अठारह हज़ार, और इसकी पूछ रहा था, उसके आंसर कुछ आया था, ठीक है। तो ये सब रिलेशन आपको दे रखे थे। उसके बाद में coordination compounds का कलर के बारे में अपन ने क्वेश्चन किए थे, याद हो तो। अनपेड इलेक्ट्रॉन अगर होता है उसके पास में तो वो कलर शो करता है, ठीक है, कलर शो करता है, कौन सा कलर शो करेगा कौन सा नहीं करेगा, ये सब क्वेश्चन अपन कर चुके हैं। एक बार थ्योरी पढ़ो तो पढ़ लेना, बाकी सब कुछ कवर हो चुका है। कौन सा विजिबल मतलब दिखाएगा, अपन ने क्वेश्चन किए थे कि नहीं किए थे कि अन, मैंने बताया था ना कि यहाँ ग्राउंड लेवल से ऊपर जा रहा है तो एनर्जी वो इमिट करेगा, बाद में उसको कलर के फॉर्म में एग्जिबिट करेगा, ठीक है। और जैसे जैसे लिगेंड का स्ट्रेंथ बढ़ता जाएगा।